ये दोस्तों जब बाद सूपर हीरो की आती है तो हमारी दिमाग में दो बड़े उनिवर्स आते हैं और वो हैं यूनिवर्स, मार्वल उर डीसी, और मार्वल के सबसे बड़े सूपर हीरो में से एक हैं, अधा, गौड ओफ फंडर थॉर, तो वहीं दूसी तरफ हैं, दीसी से दस्टान आप क्रिप्टान सुपरमैन दोस्तों ये दोनों ही अपने अपने यूनिवर्स के सबसे पावफूल सुपर हिरो मैंसे एक हैं और अगर इन दोनों की फाइट होती है तो इन दोनों की फाइट में कौन जीतेगा है ये भी बहुत जारे डिबेटेबल है और ये टॉपिक पर बहुत सारे यूटुवर्स ने अपने अपनी थियोरी बताई है तो जैसे आप लोग मुझसे काफी टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे थे तो मैं आप लोगों का दिल कैसे दोर सकता हूँ तो ये रही वीडियो आप सब के लिए दोस्तो उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंे वीडियो को लाइक करें कमेट में अपनी रहे जबूर बताने वीडियो के बारे में तो चलिए टॉपिक पर आथे हैं दो जैसे वीडियो मैंने पहले बताई ही था कि सुपरमेन और अपने युनिवर्स के सबसे पाउफुल सुपर हीरो में से एक हैं बट के गॉड ऑफ थंदर तर लास्ट आफ ऑफ क्रिप्टरॉन से जादा पाउफुल है तो डीसी युनिवर्स में सुपरमेन को एज़ा गॉड कंसीडर किया जाता है दोस्तों सुपरमन किसी भी सुपर हीरो के लिए पहुत ही जादा मुश्किल है तो कि सुपरमेन की पावर इनफ है जो चीज़ेट अप कर सके मारों के गॉर्फ थंदर से तो दोस्तों ये काफी काफी चैलेंजिंग कोशिंग तो है दोस्तों कॉमिक्स में दोनों के ही फीड्स काफी जादा इ अगेंस थार सुपरमेन ने उस अबजक्त को लिफ्ट किया है जिनने वेट सबसे जादा थे पर कॉमिक्स में सुपरमेन की लिफ्टिंग फीड्स वो अलगी लेबल पर है दोस्तों सुपरमेन ने तो अल्ली पुश करके प्लैनेट को और बाहर कर दिया था और उसने इंट विफ्टौरी अपनेिट को और अपनी पावर और ऑन्यक्रीज और क्लस कर सकता है क्योंकि और कर सकता है लोसे सुपरमेन में संस की इस यूज कर सकता है अ हो व्खिर में जासा न चान खारविफंग कर सकता है और दो के सन के भी बट सिबाए रैट सन के क्योंकि रैट सन की सामने वह बीग पड़ जाता है और दूसे तब थौर की बात करें बेसिकली वह वह भी अपनी पावर को इंक्रीज कर सकता है इसे किलिए होता है कि सुपर्मैन को अपनी ही जगा काफी ज्यादा एच है तो मैं अगर बा सब्सक्राइब से एक है बट इसका मतलब यह नहीं कि थौर के पास कोई एज ही नहीं है सुपर्मैन की अगेंस्ट थौर की जैदर मैनुपिलेटिंग की एबिटी और उसका मैजिक काफी जादा अडवांडिज देगा सुपर्मैन की अगेंस्ट और यह तो आप जानते ही ह के सुपर्मैन को होल्ड बैक कर सकता है और पूरे आर्ट को अपने फेवर में कर सकता है और दूसरी तरफ सुपर्मैन की एक और वीकिने से क्रिप्टोनियन यानि क्रिप्टोनाइट के संपर्क में आका सुपर्मैन काफी जादा बीक पड़ जाता है और अगर इंटेलिज किया है शेजम को अपने काफी इंटरन साइट में डिफीट भी किया है तो शेजम तो मैजिक का यूज भी करता है सुपरमैन का विनिंग रेशो काफी ज़दा हाई है यह दोनों अपने अपने अडवांटेज को होल्ड भी करते है बट फाइट करते हुए जैसे थौर के पास ब्रीफली ऑफ डैटली बैपन है जाहें वो मियूनियर हो या स्ट्रॉम बेकर और दूसरी जब सुपरमैन के पास काफी ब्रीफली ऑफ पावर है यहनी बराइटी ऑफ पावर है जैसे फ्रीज ब्रीज ब्रेथ, हीड विजन, इं काउड हो गया था तो आई होप फ्यूचर में भी इन दोनों की फाइट हमें देखने को मिल सकती है आई होप और वो फाइट काफी ज़्यादा शांदार होगी हमें देखने में काफी ज़्यादा मज़ा भी आएगा जोस्तों अगर मैं अपना पॉन्टिफी दूँ तो मैं किस को विनर गोशिष करूंगा दो दोस्तों अगर इनकी में मैं किसी को रिखलेर करता हूं विनर तो वध शूपरमैन ऑगा दोस्तों आई होप आपको वीडियो कैसी लगए आई तिंग अच्छी लग योगी तो वीडियो को लाई चैनल को सुस्क्राइब ज़रू कर ले वो गाइस चैनल सुब्सक्राइब कर लो जिससे मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहूं थैंक्स वूर्वाचिंग